नमस्कार दोश्तों, ग्रेट टेलेंट में आप सकी का हाथ भी स्वावब। आज के इस वीडियो में जिसका सिर्षक है अनुमावन बचार। जो संतो द्वारा सद्यों से, युगों से हमारी इस भारस बर्ष में प्रभाहित होते हैं। इन ही वचनों में से कुछ चुनिंदा वचनों को इस वीडियो में समाहित करने की कोशिश की लिए। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आए। धन्यवाद। हमारे अधिकतर कारिय चर्चा के आधार पर आधारित होते हैं। जहां कहीं मौन की मौलिकता है, महा कारियो में शुद्धा दिखाए देगी। इस दुनिया में बातों से कुछ नहीं हो सकेगा, बात एक जरिया बन सकती है। बस कारिय ही आपकी पहचान दुनिया से करवाता है कुछ करने से पुर्व संभाशन करने की कोई आविश्यक्ता नहीं है कोई पुर्व धारणा बाधने की भी जरूरत नहीं है कुछ करके बता देजिए सब कुछ अपने आप लोगों को समझ में आ जाएगा किसी भी वादे का कोई इंतजार नहीं करता है आप चाहे कितनी कसम दे दे कोई रुकता नहीं है दुनिया सिर्फ आपके कारिय को देखती है ये दुनिया आप में क्यों रुची रखेगी वो तो अपना उल्लू सिधा करने के चक्कर में है इसलिए अपना गंतव्य अपना रास्ता तै करके उस पर चलिए लोग अपनी समस्या लिये हुए है आप कितना भी अच्छा काम कर ले इस से उनको क्या फर्क पड़ेगा जैसे ही आप उनकी समस्या को मिटा देगे वे सभी आपका इंतजार करते रहेगे वक्त बदलता है जिन्दगी के साथ जिन्दगी बदलती है वक्त के साथ वक्त नहीं बदलता अपनों के साथ बस अपने ही बदल जाते है वक्त के साथ दोस्तों जिन्दगी प्रतिपल हमें कुछ ना कुछ सिखाती रहती है समय का रुपानतर ही जिन्दगी है सोचे अगर समय एक जैसा होता तो जिन्दगी क्या होती इसलिए समय के साथ परिस्थितिया परिवर्थन का परियाई बन हमारे सामने उपस्थित होती रहती हम सब कर्म से बंदे हैं और इसलिए हमारा कर्म ही हमारी पहचान है हम उपने कार्य के प्रती जागरत रहे ये जरूरी है साथ ही हमारे प्रत्य कार्य स्वार्थ से परे हो ये भी जरूरी है इसमें इसकी मौलिक तच्छिपी है हार ये बताती है कि जीत के लिए कोशिश सही रूप से नहीं की गई सफलता ये बताती है कि शत्र को कभी भी कमजोर नहीं समझना चाहिए विपलता हमें सिखाती है हम सदा सकारात्मक बने रहें भूल ये बताती है कि आप कोशिश करते रहे बार-बार की घलती ये बताती है आप किसी कारिय के प्रती जागरूख नहीं है लापरवाही आपकी प्रगती को रोकती है आपके सम्मान को खंडित कर सकती है मेरा जीवन केवल दिन चरिया से शुरू होकर जरूरतों के दाइरे तक सिमित नहीं होना चाहिए मैं यहाँ सिर्फ आम मुद्दों के लिए जीना नहीं चाहता मुझे में कोई विशेश बात है जो मेरी आदमियत को प्रेणा देती रहती है मुझे बहतर से बहतर उद्देश लेकर कुछ काम करना है मुझे वक्त के साथ चलना है मुझे जागना है जीवन क्या है एक गुजरता हुआ कारवा जिसमें नजाने कितनी उम्र गुजर गई कितना वक्त गुजर गया कितने लमहें कट गए कितने ख्वाब तूट गए कितने अर्मान निकल गए इसके बावजूद भी हम अभी भी उस साइन बौर की तरह खड़े है जो बस लोगों को सिर्फ रास्ता दिखाता रहता है आप रिष्टों की भीड में कहीं खो मत जाना रिष्टे कितने बनाए ये जरूरी नहीं जरूरी है उन रिष्टों में कितनी जान है क्योंकि चीजों की किमत तब तक है जब तक वो बिकी नहीं है फिर उसे कोई पुष्टा नहीं है जबके इनसान की किमत उसके मरने के बाद महसूस होती है रिष्टे चाहे कितने ही अच्छे हो कितने ही संजिदे हो पर जब तक उसमें दिल की नमी नहीं होती वो उस कागस के फूल की तरह है जो दिखता तो खुब सुरत है वो हमारे दिल में धड़कन की तरह धड़कती रहनी चाहिए वक्त एक छलनी की तरह है वो इनसान को तरास्ता ही रहता है जिस दिन आव अपने भीदर की कमजोरी को पहचान लेगे उसकी आदी ताकात को उसी वक्त खत्म कर लेगे हर इनसान की अपनी पहचान उसकी जुपा होती है जब तक वो खामोश है उसका परिशे अधुरा है जब वो बोलता है दुनिया की सारी बयानवाजी जुटी हो जाती है समस्या यह क्या कहती है कि तुम सही रास्तों पर चल रहे हो पर जब कोई ये कहे कि वो हर बात में सही है वो गलत फेहमियों से गिरा रहेगा कहते हैं इंसान जन्म के दो वर्ष में बोलना सीख लेता है पर क्या बोलना चाहिए? कैसे बोलना चाहिए? ये सिखते सिखते जिन्दगी निकल जाती है जुल्म करना और जुल्म सहना दोनों ही गुना है इसके बावजुद जुल्म सहने वाला जुल्म सहकर भी मुस्कुरा दे तो उस इनसान का बदला स्वयम भगवान लेता है स्वाविमान वो है जो इनसान में एक असमत की तरह रहता है पर जो अंदर से बाहर निकल जाता है वो अभिमान होता है आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा अगर पसंद आया हो तो अपने ग्रूप में शेर अवश्य करे कॉमेंट्स बॉक्स में अपना सुजाव लिखना ना पूले और हाँ सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना पूले तो फिर नए एक वीडियो के साथ मिलते है तब तक के लिए आप सब खुश रहे निरोगी रहे धन्यवार